बाहु बली गुजिया की धूम बाहु बली गुजिया खाने की प्रतियोगिता कोई पूरा ना खा पाया बाहु बली गुजिया होली रंगो का त्योभार है होली के दिन कई तरह के पकवान भी बनाये जाते हैं इनमें गुजिया को खास तरजीह दे जाती है वाकई गुजिया खाने में इतनी लाजवाब होती है कि कोई भी इसका स्वाद लेना नहीं भूलता है लेकिन जब यही गुजिया आप पर हावी हो जाए तो आप उसे पूरा ना खा पाएं तो लखनाव के इस दुकान में लगी भीड में कुछ ऐसा ही हो रहा है यहां बाहु बली गुजिया की धूम मची है आप भी यह सोच रहे होंगे कि आखिर एक छोटी साइज वाली गुजिया को हम बाहु बली क्यों कह रहे हैं दर असल लखनाव के सदर बजार में 56 भोग नाम की एक दुकान में एक अलगी साइज की गुजिया बनाई गई है जिसका वजन तक्रिवन दो किलो है इसलिए इसका नाम बाहु बली गुजिया रखा गया है बाहु बली गुजिया बनाने का आइडिया कैसे आया बता रहे हैं इस दुकान के मालिक रविंद्र गुपता इस दुकान में लगी भीड इस बात की गवा है कि ये गुजिया काफी फेमस हो चुकी है इसके फेमस होने की एक और वज़ा है गुजिया खाती ये महिलाएं एक प्रतियोगिता का हिस्सा है 56 भोग दुकान के मालिक ने इस गुजिया को खत्म कर देने के लिए एक प्रतियोगिता का आयोजन किया है जिसमें महिलाओं ने बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया है तो क्या इनमें कोई ऐसी महावली निकली जो इस गुजिया को खत्म कर पाई हो इस कॉंपटिशन के अंदर हमने जितने पार्टिसेपेंट हों के उनके सामने बहुबली गुजिया होगी और वो उसको रेलिश करना चुरू करेंगे और जो जितनी जल्दी फिनिश करेंगा उसको जो है हम यह मानेंगे कि रियली उसका जो टेस्ट वो स्वीट टूथ नह अभी तो लोग तो अभी कुछ नहीं पता चला कौह जीता अभी थोड़ी देर में हो सकता कर देंगे जीता अब आप बेटेट करके पताएंगे कौन जीता को नहीं अब आप ज़ाएंगे काफिन गुजिया होगी तक अपने के पास मैं कुछ भी नहीं आई एंटू फिनिश फिफ्टी परसेंट बट मैंने फिफ्टी का भी आदा नहीं किया बिकस्ट इस वो सो हेवी हाला कि इस गुजिया की कीमत छे हजार रुपे बताई जा रही है साथ ही दुकांदार रविंद गुपता का दावा है कि ये दुनि में बस इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए जुरे रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ